नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत थे दोसों आप शबी को बता दे कि आज की इस वीडियो में हम आपको आपके जुनकाल की बहुत बड़ी शचाईशे रूबरू कराने वाले हैं जी दोस्तों यो कहें तो आपके जूनकाल की हम चिंताएं आज के इस वीडियो में खत्म करने वाले हैं जो भी परिशानियां हैं दोस्तों वहायश में इस वीडियो को देखने के बाद आपका खत्म होना निसी थे बसरते दोस्तों आप शुबी से बस यही निवेदन रहेगा कि इस वीडियो को शुरूच लेकर अंद तक आप ध्यान से देखेगा और ध्यान शे हमारी बातों को शुमज़ेगा अपने जुनकाल में हमारे बातों को उतार लेजेगा दोस्तों आपको जो फाइदा होगा आप यह बात कहेंगे कि हमारा तो जीवन ही धन्य हो गया जी है दोस्तों आप शुबी वो बता दे कि आपका जो शुभाव होता है आपका जो व्यक्तित होता है और पिछले समय जो आपके शाथ या घटनाए हुई है कि आपके यह जो बढ den identity कारे थीवन हुए है कि आपको कि अगले आदमी को लगे विठी है पिल्कुल ही शचे दिल से उसे किया है सिद्धत के शाथ क्या है ताकि कोई आपको कहने शक्ता कि इन में इन बातों में खोट है जया दोसों और जब भी आपकी शुक लिए कोई कार करते हैं भले हुआ उसके हिद के लिए हो कभी भी आप उसे एशास नहीं होने देती लेकिन लोग इश्का गलत अर्थ निकाल देते हैं आपको भला बुरा कह देते हैं आपको गुश्रमाईते ही नहीं है आपकी भावनों को ठेज पहुशाते हैं कभी आपकी भावनों का कदर वो लोग नहीं करते हैं जया दोसों इसके साथी हम आप शिप्री को बता दें कि आपका जो सभाव होता है बहुत ही शांत सभाव के आप इंशान होते ही प्रंतु अगर आपको एक बार गुष्ट आ जाए तो दोस्तों फिर आपको शमालना भी मुस्किल हो जाता है आपके कुरोध को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता यदि आप क्रोधित हो जाए यदि आप आवे शमाज जाए तो आप वही करेंगे जो आपका मन करेगा जिस चीज़ को आप पशंद करते हैं आप वही चीज़ करेंगे इसमें दुसरे की दखल अंदाजी आप बिल्कुल भी पशंद नहीं करते आप अपने जिनकाल में पहुत शारी खाज गुण होते हैं और कुछ नकारदों की बून होते ही वह दोसों आपको उष्का पता भी नहीं होता आप खुट नहीं जानते हैं कि आपके अंदर इतनी इसारी अच्छी घुपियां है इतनी इसारी ऑच्छी गुण है और वुर्द्वर दोसों की ले làm शब कुछ तुम्हारा है इस परकार दिल खोल कर आपकी शिक पर भरोशा करते हैं और इस परकार प्रशन होते हैं तो सब कुछ उनको लुटा देते हैं लेकिन जब आपको जरुत पड़ता है तो वही लोग जिनके लिए आपने अपने उनकाल में सब कुछ किया है खुषे में लुटा दिया है नियच्वार कर दिया है रोपर दिया है और डुच्व लोग आप से मवाय फिर लेते हैं मुग पर तो नहीं लेकिन फीट पीछे आपकी बुरायां करते हैं आपकी निंदा भी करते हैं शादी दोस्वों हम आपको यह बात बता दें कि आप लोग जो होते हैं अगर नोकरी की बात करें बिजनस की बात करें पेशे कमाने की तरक्की की बात करें तो दोस्वों आपको ने जुनकाल में हर छेतरों में अच्छ बन रहे हैं वहीं लोग आपको नुक्षान पहुंचा रहे हैं तो दोस्तों आपको बुरा लगता है कि पहले शमें जो वेक्ति मेरे शाथ ताजिस के लिए हमने सब कुछ किया और उसी ने आज हमको धुखा दिया है तो यह समय में आपको दुख होता है और आपकी हाँ जया है बहुत शयरे शंकर्षापने जुनकाल में किया है और अभी आ रहे हैं कि आपि को बता कि आपकी जुनकाल में हमेशा कि चलती रहते हैं हैं चाहे हुआ हूआ प्रिशानियों हो घर की चिंताएं हो या फिर भुष्व की चिंताएं भुष्व को लेकर आप बहुत ज्यादा सोचते हैं तो इतने शारी उल्जन आपकी जुनकाल में लगतार चलती रहती है लेकिन दोस्तों एक चीज आपको बता दें जो खुबी आपके अंदर है उन्ज प्रिश्य नहीं हड्ते आप लगातार शविष मेंश्याओं का डंड कर सामना करते हैं सहाथ के साथ अपने कारियों में लगे रहते हैं ऑर दोसओ इन्हीं की बदोनत आप निजुनकाल में हमेशा शफलता को छूटे हैं और आगे बढ़ते रहते हैं ज्याद दोस्तों इन जिनकाल में आपको हर कारियों में शंकर्ष करना पड़ता है तब ही जाकर आपको शुपलता मिलती है तो आप देखे होंगे कि आपके बगल की कोई इंशान कोई आदमी अशा होगा जिनें बहुत चारे चीज़ें असाने से मिल जाती है लेकिन दोस्तों आपको वे शब कमेंट करके जरूर बताईएगा अपने राय हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और दोस्तों आप शुच से रहते हैं कि हमारा आने वाला शमय अब केशा हुएतित होने वाले हैं आगिर हमें किशमत का साथ मिलेगा या पिर नहीं मिलेगा आगिर हमारा किशमत कब बदल इसकी देने हiezaं पर धूसर अब आपका भाग शातविय आश्मान पर जाने वाले हीं यानि कि कि जुनकाल में जो हाँ धीरेधीरे खत्म होने वाली है इस महिने के अंत तक आपको अपने जुनकाल में बहुत भड़ी खुश्कवरी मिलने वाली है जो कि दोस्तों आप शुब के जुनकाल को बदल देंगे जो जो इस महीने में गरहों की जो गोजर है आपके लिए शुब दिखाई दे रहे हैं और दोसों इनमें आपको कुछ विश्यज बातों का धियानً रखना होगा जो कि दोस्तों आपके लाप के कारियों में रुकावटें पेदार नहीं होने देंगे दोस्तों अपने उपर वालों को देखा तो लगता है कि कुछ भी नहीं है वारे पाश अपने शे नीचे वालों को देखा तो लगता है कि बहुत कुछ है मेरे पाश जिंदगी में जो मिला है उससे कभी भी नो हो उदाश क्योंकि भगवान ने हमारे लिए वही चुना है जो हमारे लिए है बहुत खाश तो दोस्तों और आपको यहां बात शच्ची लगी हो इन पर यकीन हुआ तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें और इनके लिए कमेंट बॉक लिए जय श्रीकिष्णा राधि राधि तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों यह में तरक्की के नए रास्ते खुलने में भागया आपका शयोग कराया प्रसितिया अनुकूल है इसका भरपूर शद्यूप्यों करें दोस्तों अचाना की किसी फिरी मित्री मुलाकात आ विए वजह किसी के साथ मध्वेद होने की अशंका भी लग रही है दोस्तों यह उमें अपनी जो मनोवर्ती को सकार्थमक बना कर रखने की अफशक्ता होगी दोस्तों विद्यार्थियों को अपनी प्रजक्ट में प्रिफलता के कारण उनके आत्मबल में भी कम यह शक्ति कोई महथपुर निर लेते श्रमें आप गलतियां कर सकते हैं। जिसका असर आपको निजी भाईश में नजराएगा। दोस्तों बड़े निरले लेते श्मे, जिस व्यक्ति पर आपको बहुत अधिक विश्वास है, उश व्यक्ति के साथ चर्चा करके निरले ले, ये आपके लिए बैतर होंगे। इसको प्रांद दोस्तों यश्व में आपके लिए उसे महोंगे दोस्तों यश्व में अपने कारियों शेश शमदित जो है नितियों को दोबारा से विचार करके उश पर और अधिक शुदार लाने की पर्याश करें दोस्तों आपको अवशी सकात्मक पहिणा महाशिल होंगे अगर कोई पैत्रिक शमंदी ममला चल रहा है तो दोस्तों यश्व में बहुत ही अच्छा और असानी से उन्हें आप भाल कर सकते हैं इसको प्रांदी दोस्तों यश्व में माता पिता या फिर किसी भी वरिष्ट व्यक्ति के अत्मस्रमान को ठेश नौ पहुचाएं आप जो है यश्व में अधित्तर काम घर में रहकर ही पूरा करें क्योंकि किसी भी परकार की बाहरी ग्योतिदियों में नकार्थमक पहिण दोस्तों दूसरों शेज़ादा उम्मिद ना रखकर अपने कार्षमता पर ही विश्वास रखें यह आपके लिए बैतर होंगे इसको प्रांदी तोस्तों यह में आपके लिए समय होंगे दोस्तों आपका शमाजिक कारे में विशेश सयोग भी रहेगा आपके दौरा भी क्या जा सकता है तो स्ट्री वर्ग के लिए यह में दिन जो है खास तोर पर लाव दैग रहेगा दोस्तों यह में भावश्मिंदी कोई भी उजना ना बनाकर वर्तमान के कारियों पर अपना ध्यांत के दिल रखें आपको वह श्रीश सफलता प्राप्त होगी शाती दो वस्तू आपको घर में ही मिलेंगे काफी दिन के बाद परिवार के लोगों से मिलने के आउश्र आपको प्राप्त हो सकते हैं जिसके दोवारा आपको खुशियों की प्राप्ति भी होंगी इसकी ब्राइध दोस्तों आपके लिए उस्यों होगे, यहशमे किसी महत्मून प्रजेक्ट पर पेसा लगाना बहुष में बहुत अधिक लाब दायग शाबिद होगा, शिर्फ यह शुमे योजनाओं को उची तरीके से किरियानित करने की जर्थ होगी दोस्तों याश में घर के रकरकाव अतवा बदलाव शमंदी भी योजनाई बनेंगी इसको परांदे दोस्तों याश में घर में बहुत अधिक अनुशासन बनाकर रखना परवरिक लोगों के लिए मुझकलें खड़ी कर सकता है अपने शवाव में समय के अनुशार परवर्ता लाना आपके लिए आउशा होगा कभी कभी आपकी दिखाव की परवर्ती भी आपके लिए नुक्षान का कारण बन सकता है दोस्तों याश में इस बात का भी आपको आउश्य ध्यान रखना चाहिए जिसके दोवरा आपके जोन में कोई नए दिशा भी आपको प्रापतो हो सकती है जोे जोंगे इसके प्रापतो हो दिशें अगर कुछ नया करने की सोच रहे हैं तो दुस्मा उशें उससे समधी जोजनाए Бणाने की और किर्यान मीत करने का उशी समय होगा दोस्तों यह हमय और पिश में अस्थान परिवर्तन की स्भावना भी बन रही है इसको परैंद दोस्तों यह में आपकी लव-लाइप के लिए लिए और आपके लव-लाइप के-ली भैत्र होगे दोस्तों तराव और डिप्रेशन की सित्थी से बचने के लिए मेडिरेशन तथा योगा का आप शहराले तथा अपना इम्यून सिस्टम को रखने की कोशिच करें दोस्तों आपको पिता दें कि यह में आपको कौन से उपाय को गरना चाहिए दोस्तों इस महिने में आप करें के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद आपका शमय शुब रहे